नमस्ते बच्चों, मैं सौ सिल्विना गोंसाल्विस मिस आपके सामने सेंट पॉल हाई स्कूल की तरफ से कक्षा तीसरी के लिए हिंदी पढ़ाने के लिए खड़ी हूँ। आज के इस Varsha पाठ में आसमान में जब बादल छा जाते हैं और जब बिजली कड़कती है तब हमें कौन सी सावधानी बरतनी पड़ती है उसके बारे में जानकारी प्राप्त करने वाले हैं। चलते हैं हम आज की पाठ की ओर।
बच्चों, इस चित्र में देखो बच्चे कैसे नाच रहे हैं, गा रहे हैं, क्योंकि Varsha ऋतु शुरू है। Varsha ऋतु में आसमान से बारिश हो रही है। इस ऋतु में इस ऋतु में बच्चों को सबसे ज़्यादा आनंद होता है। लेकिन बच्चों, बारिश का ऋतु यानी Varsha ऋतु हम सबको अच्छा लगता है, लेकिन सिर्फ मौज मस्ती, सिर्फ बारिश में के पानी में नाचना गाना इतना ही हमें करना है क्या? नहीं, हमें इस ऋतु में सावधानी भी बरतनी पड़ती है। बारिश के ऋतु में आसमान से बिजली कड़कती है, यह बात तो आम बात है। यस नो, बिजली कड़कना आम बात है, लेकिन इससे बचने के लिए हमें स्वयं की सावधानी ही जान बचा सकती है। पेड़ के नीचे खड़ा नहीं रहना चाहिए, क्योंकि बिजली पेड़ पर गिरने की संभावना अधिक होती है। जब बिजली गिरती है तो हमें कौन सी सावधानी रखनी चाहिए? बच्चों, इसके बारे में हम अधिक जानकारी आज के इस पाठ में यानी Varsha इस पाठ में इसके बारे में जानकारी प्राप्त करने वाले हैं। तो बच्चों, हम चलते हैं इस पाठ की ओर। पाठ का नाम है बच्चों Varsha। पाठ का नाम क्या है? Varsha। बच्चों, मैं पहले ये पाठ का पठन करती हूँ, आपको ये पाठ मैं पढ़ के सुनाती हूँ। बच्चों, सबका ध्यान इस पाठ की ओर होना चाहिए। चलो, पाठ Varsha। चार वर्ष पहले की बात है। रोहन, गुरमीत, मारिया, हमीद गांव के बाहर बैठे थे। एकाएक आसमान में बादल गड़गड़ाने लगे।
बहुत तेज Varsha शुरू हो गई। चारों ओर पानी भर गया। Varsha थमने के बाद मारिया और रोहन कागज की नावों को पानी में छोड़ने लगी। इतने में जोर की बिजली कड़की। हमीद फिसलकर गिर गया। गुरमीत चिल्ला पड़ा। चरवाहा डरकर पेड़ से सटक कर खड़ा हो गया। उसी रास्ते से छाता लिए दीनानाथ जी सोहन के साथ जा रहे थे। उन्होंने चरवाहा को समझाया कि बरसात में पेड़ के नीचे नहीं खड़े होना चाहिए, बिजली गिरने का डर रहता है। दीनानाथ जी का कहना मानकर वह पेड़ के नीचे से हट गया। तभी उसी पेड़ पर कड़कड़ाते हुए बिजली गिरी, पेड़ टूटकर गिर गया। बड़ों का कहना मानने के कारण चरवाहे की जान बच गई। चरवाहे ने दीनानाथ जी को धन्यवाद कहा। सभी अपने अपने घर चले गए। बच्चों, इस पूरे पाठ में लेखक ने हमें क्या बताया है? लेखक ने हमें यह बताया है कि बारिश की ऋतु में, Varsha ऋतु में जब भी आसमान से बिजली कड़कती है तभी हमें पेड़ के नीचे खड़ा नहीं रहना चाहिए। तो बच्चों, यहाँ पे क्या बताया है कि चरवाहा ने दीनानाथ जी का कहना माना और वह पेड़ के नीचे से हट गया। दीनानाथ जी का कहना उस उनके समझ में आया, तभी वह पेड़, तभी उसी वक्त क्या हुआ देखो, पेड़ पर कड़कते हुए बिजली गिरती है और पेड़ टूटकर टूटकर गिर जाता है। बच्चों, चरवाहा ने बड़ों का कहना माना। बड़ों का कहना मानने से चरवाहा की जान बच जाती है। और अंत में दीनानाथ जी को चरवाहा धन्यवाद यानी thank you कहता है और सभी अपने अपने घर चले जाते हैं। यह बात इस पाठ में हमें बताई है। तो बच्चों, चलो हम स्पष्टीकरण की ओर चलते हैं।
बच्चों, पाठ का नाम है Varsha. Varsha यानी रेन। हाँ, अभी रेनी सीजन शुरू है ना, उसके ऊपर ही हमें जानकारी आज प्राप्त करनी है। चार वर्ष पहले की बात है। कितने वर्ष? फोर इयर्स। हाँ, चार यानी फोर, वर्ष यानी ईयर, पहले की बात है। रोहन, गुरमीत, मारिया, हमीद, ये चार बच्चे गांव के बाहर बैठे थे। बच्चों, गांव यानी विलेज। एकाएक आसमान में बादल गड़गड़ाने लगे। बच्चों, आसमान यानी स्काई, बादल यानी क्लाउड, बराबर। बच्चों, Varsha ऋतु Varsha ऋतु शुरू हुआ हो गया था। उसमें आसमान में क्या हुआ? बादल गड़गड़ाने लगे, बादलों का आवाज़ शुरू हो गया। बहुत तेज Varsha शुरू हो गई। जोर से, तेज यानी जोर से Varsha, बारिश शुरू हो गई। चारों ओर पानी भर गया। चारों तरफ पूरे गांव में, मैदानों में पानी ही पानी दिखाई दिया। Varsha थमने के बाद, बच्चों थोड़ी देर के बाद Varsha थम गई। थम गई यानी रुक गई। मारिया और रोहन, मारिया और कौन? मारिया नाम की लड़की और रोहन, रोहन नाम का लड़का कागज की नावों को पानी में छोड़ने लगे। बच्चे, बच्चों आप भी खेलते हो ना, कागज की नाव बनाते हो ना, छोटी सी बोट बनाते हो ना, वैसे उन्होंने कागज की नाव पानी में छोड़ने के, छोड़ना उन्होंने स्टार्ट किया, खेलने लगे वो, वो नावों के साथ। इतने में जोर से क्या हुआ देखो, इतने में जोर से बिजली कड़की। बच्चों, बिजली यानी लाइटिंग, कड़की आवाज आया, चमचम ऐसे चमकते हुए बिजली कड़की। हमीद फिसल कर गिर गया। बच्चों, उनमें से एक लड़का जिसका नाम हमीद था, वो फिसल कर गिर गया। इतने जोर से वो बिजली कड़की कि वो डर के मारे वो गिर गया, नीचे गिर गया। गुरमीत चिल्ला पड़ा, गुरमीत डर गया और वो जोर से चिल्ला पड़ा, बचाओ। चरवाहा डर कर पेड़ से सटक कर खड़ा हो गया। बच्चों, चरवाहा यानी कौन? किसे हम चरवाहा कहते हैं? जो व्यक्ति गाय, भैंस आदि को चरवाहा चराने के लिए लेके जाते जाता है उसे चरवाहा कहते हैं। क्या कहते हैं? चरवाहा। जो व्यक्ति गाय, भैंस आदि को चराने के लिए लेके जाते हैं उसे चरवाहा कहते हैं।
बच्चों, वो जो चरवाहा था, वो डर कर वो भी डर गया और पेड़ के पेड़ को जाके चिपक गया, सटक कर खड़ा हो गया। बच्चों, उसी रास्ते से छाता लिए कौन आ रहे थे देखो, दीनानाथ जी ले, दीनानाथ जी आ रहे थे। उसी रास्ते से छाता लिए दीनानाथ जी सोहम के साथ जा रहे थे। बच्चों, छाता यानी अम्ब्रेला, हाँ बराबर, बारिश के ऋतु में हम लेके जाते हैं ना, हाँ, वो सोहम के साथ आ रहे थे। सोहम नाम के लड़के के साथ दीनानाथ जी जा रहे थे उसी रास्ते से। उन्होंने चरवाहा को समझाया, उन्होंने चरवाहा को क्या बताया देखो, बरसात में पेड़ के नीचे नहीं खड़ा होना चाहिए, बारिश के मौसम में पेड़ के नीचे नहीं खड़ा रहने का, नहीं खड़ा होना चाहिए। क्यों? क्यों बच्चों, कौन बताएगा? बिजली देखो आगे, बिजली गिरने का डर रहता है बच्चों। वो लाइटिंग जो रहती है वो वो पेड़ के ऊपर गिरी तो क्या हो जाएगा? पेड़ गिर जाएगा। और इतना बड़ा पेड़ अगर किसी आदमी के ऊपर गिर जाएगा तो बच्चों क्या हो जाएगा? वो आदमी जीवित रह सकता है? नहीं। तो बारिश के वक्त बरसात में पेड़ के नीचे खड़ा नहीं होना चाहिए, बिजली गिरने का डर रहता है। तो बच्चों आगे देखो क्या होता है। दीनानाथ जी का कहना मानकर वह पेड़ के नीचे से हट गया। वो चरवाहा को दीनानाथ जी का कहना समझ में आया, सचमुच अगर इसके इतने बड़े पेड़ के ऊपर अगर बिजली गिरी और वो पेड़ टूटकर गिर गया तो मेरी तो मृत्यु हो सकती है। तो उन्होंने, चरवाहा ने दीनानाथ जी का कहना माना और वो तुरंत वो पेड़ के नीचे से हट गया, दूर चला गया। तभी क्या हुआ देखो बच्चों, तभी पेड़ पर, पेड़ यानी ट्री पर कड़कड़ाते हुए बिजली गिरी, लाइटिंग गिरी। बच्चों कहाँ पर लाइटिंग गिरी? पेड़ के ऊपर। पेड़ पेड़ टूटकर गिर गया। बच्चों वो पेड़ था ना, वो टूटकर नीचे जमीन पर गिर गया। बड़ों का कहना मानने के कारण चरवाहा की जान बच गई। चरवाहा ने बड़ों का यानी दीनानाथ जी का कहना माना और वहाँ से वो भाग गया। इसके वजह से उनकी चरवाहा की जान बच गई, यानी प्राणों की रक्षा हो गई, प्राण बच गए। अगर बच्चों चरवाहा ने दीनानाथ जी का कहना नहीं माना होता तो क्या होता?
वो पूरा पेड़ चरवाहा के ऊपर गिर जाता और उनकी जान बचती क्या? नहीं, बराबर। इसलिए बड़ों का कहना मानने के कारण चरवाहा की जान बच गई, बराबर। चलो हम आगे जाते हैं। चरवाहा ने दीनानाथ जी को धन्यवाद कहा। चरवाहा ने दीनानाथ जी को क्या कहा? धन्यवाद। धन्यवाद यानी thank you कि आपके वजह से मेरी जान बच गई, आपके वजह से मैं जीवित हूँ। अंत में सभी अपने अपने घर चले गए। बच्चों, सभी जन अपने अपने घर घर यानी होम चले गए क्योंकि Varsha ऋतु Varsha ऋतु शुरू था, Varsha बारिश का ऋतु शुरू था, बरसात हो रही थी और आसमान में बिजली कड़क रही थी और इसलिए सब डर के अपने अपने घर में चले गए। बच्चों, आपको यह पाठ समझ में आया? ओके, तो बच्चों अभी हम प्रश्न उत्तर की ओर चलते हैं। बच्चों, मैं आपको प्रश्न पूछती हूँ, आपको उस उन प्रश्नों का उन प्रश्नों का जवाब देना है। बच्चों, मुझे बताओ, मेरा पहला प्रश्न यह है कि गांव के बाहर कौन बैठे थे? गांव के बाहर रोहन, गुरमीत, मारिया, हमीद बैठे थे। ओके बच्चों, मेरा दूसरा प्रश्न यह है, कौन फिसल कर गिर गया? हमीद फिसल कर गिर गया। बरो बराबर, हमीद फिसल कर गिर गया। बच्चों, मेरा तीसरा प्रश्न, बरसात में पेड़ के नीचे क्यों खड़ा नहीं होना चाहिए? बरसात में पेड़ के नीचे क्यों खड़ा नहीं होना चाहिए? बताओ। बरसात में पेड़ के नीचे खड़ा नहीं होना चाहिए क्योंकि बिजली गिरने का डर रहता है। बराबर। मुझे अब बच्चों मेरा आखिरी प्रश्न, चरवाहा ने किसको धन्यवाद कहा? चरवाहा ने दीनानाथ जी को धन्यवाद कहा। बच्चों, आपको ये पाठ समझ में आया ना? इस पूरे पाठ में हमें Varsha ऋतु के बारे में जानकारी दी है। उसके साथ आसमान में जब भी बिजली कड़कती है तभी हमें किस प्रकार की सावधानी बरतनी पड़ती है उसके बारे में पूरी जानकारी इस पाठ में हमें दी है। तो बच्चों, चलते हैं हम गृह कार्य की ओर। बच्चों, आज का गृह कार्य यह है कि आपको Varsha ऋतु का Varsha ऋतु का सुंदर चित्र बना के अपने हिंदी के कॉपी में बना के रखना है। आज का गृह कार्य क्या है? Varsha ऋतु का सुंदर चित्र बना के अपने हिंदी के कॉपी में रखना है। धन्यवाद बच्चों, टेक केयर।